शेयर की ताजा खबरे देखने के लिए इन बीसेया न्यूज को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकान दबाना ना भुलें नमस्कार बेसिन के दर्शेपों का हम एक बार स्वागत करते हैं कोरोना के पारशुवें पर जहां देश पूरी महामारे से जूजरार अब कही न कहीं धीरे धीरे जो कोशिशे की जा रहे ही कि देश फिर से स्ट्रीम लाइन में आए सब की ज़रूतों की चीचे उनकों मिलें और कहीं न कई उद्योग धंदों को भी चालना मिलें जब हम उद्योग धंदों की बात करते हैं जब हम कार्पोरेश्टिक्टर्स की बात करते हैं और जब हम अर्थर ववस्ता की चालना की बात करते हैं तो सबसे अहम जो एक इसका किरदा होता है वो हता है ट्रांस्पोर्टेशन ट्रांस्पोर्टेशन को शुरू करने की भी कुशिशी की गई ट्रांस्पोर्टेशन शुरू भी हुआ लेकिन इसको लेकर कई सारे दिक्कते जो है ट्रांस्पोर्ट के सामने आई है वो प्रशासन से लेकर है वो सरकार से लेकर है क्या है ये दिक्कते किस तरह से ट्रांस्पोर्ट वेफसा है आज की परिस्तिती से जूज रहा है इन बातों को सामने रखने के रिए आज हमारे स्टूडियो में कुछ मैवार मुझूद है मैं सबस्रोप्रदम आप सभी का स्वागत करता हूँ मैं बता दौ हमारे साथ में प्रळाद अग्रवाल जी जो कि जूइंट अक्षिन कमीटे के से को रिप्रेजेंट करते हैं उजञ हमारे भाई तो प्रलाद अगरवाल जी मैं आपसे जाना चाहूँगा कि क्या वो समझ जा है जिससे ट्रांस्पोर्ट योस है आज जूज रहा है सबसे पहले तो जो करुणा हुआ जिसमें काम बंद हुआ जो एक महिना काम बंद होता तो उसकी छे महने तक मार चलती है और दूसरा इसके जो भी सरकारी कर्मचारी जिनका रविया जो था वैसे क्या वैसा है बीच में दो महिने बनते तब एक हाथ गाड़ी जो जाती थी उ उनका लेन देन नहीं होता तो अभी वो अपना जो भी करते हैं सरकार की पर्मिशन के बगार ये बोलते हैं कि हमारा अधिकार है हजार रुपया लेना पंदासों रुपया लेना दोजार रुपया लेना तो ये चीज़ समझ में नहीं आती सरकार से पूछ तो वो कहते हैं क का रीजन क्या उसका रीजन यह है के ड्रैवर को मान सम्मान नहीं मिलता उसको जब मोटर माली के पास इंकम नहीं होती वो सेल भी कम देता है बहुत सारे इस तरह के रीजन्स हैं और वो सब सरकारी करमचारियों की वज़े से भी उनको प्रेशन के जाता है उसके बाद जैसे जो आदमी गलत कर रहा है पहला उसके बाद जो गलत कर रहा है उसके बाद जो गलत कर रहा है उसके गुना लगाए क्योंकि अगर हम अपने पूर्व जाते हैं तो चीज की जड़ को ढूंते थे कि यह गलती कहां से हो रही है और उसको दंडित करते थे आज उसको दंडित ने करके जो भी हाथ में आगा उसको दंडित किया जाता है कहां तक सर्च है कहां तक सही है वो सरकार को देखना है और अगर नए ड्रैवर नहीं आएंगे नए कैसे होगा सबसे पहले तो हम अपने देश के प्रधामंतिय जिन्द मोदी जी को नवश्कार कि सभी ट्रग चालक मालक जो हमारे देश में अभी कोरोना के संकड में इतना सेवा दिये सभी भाईयों को धन्नवात आज सर सवक्षभारत सवक्ष परिजुब परिवहन हमारी सरकार में पूरा quantities रहें पूरा काम कर रही है आज हम परिवहन करोना के आज किसान उब की सान्व को सभी घालए जया अब पुरी दुन्या को पता है जी आ त्रक एक प्रदेस से दूसरी प्रदेस का सामान भूँचा रहे हैं खाने पीने के सब्जी बाजी आनाच, कपड़े हर चीज गाउं-सहर यृइं समात बेसा और दीन के छोगति को मुझे च्चपोस्ट में जहां प्रदेस के लाओ जूंदे उनको मारते हैं अभी हाल मेरा । बात करने कोशिस कि अधिकारी बात करते हैं तो आज ये करोना के जो तोड़ना चाहते हैं जोड़ना चाहते हैं आज बॉर्डर में अधिकारी उसको इतनी बुरी तरह से चैन को जोड़े हैं दुए दुपर से और फैसा लेने का किस बात का पैसा हम इतनी सेवा दे रहे हैं हमारा किसान सेवा दे रहे हैं त्रक चालग मालक सेवा दे रहे हैं अग उस्से आज वहां पर हज्जारों की संख्षाय में लाइन लगवा रहे हैं ट्रक द्रैवा एक दूसरे को पर चड़ रहा है तो पालन नहीं हो रहा है अब इसमें मुदी जी के मंदल में जो भी केद्री परिवान मंत्री जी उसे हमने एक पर बार नहीं पचासों वार्ण निवेदन लिखीत में दीए मिलान के बोला सब्सक्राइए जे जालू करेंगे इसमें है को ऐए को आज अपने भी बोलते हैं कि अपना भारत देश एक महान देश है जिसमें सभी कानून एक है सभी को एक समान गिनना है गिनना चाना चाते हैं तो ट्रांसपोर्ट इंड़स्ट्री पे यह चीज लागू नहीं होती है जहां तक की देखा जाए अगर गाडी कहीं से भी लोड ह होती है कोई भी राज्य से उस राज्य की जो भी सीमा है जो चेक पोस्ट है बॉर्डर है अगर उस चेक पोस्ट से गाड़ी पास होती है अगर उसमें कुछ गलतिया है तो उसको आटियो दंडिट करेगा चलान के मत्यम से ना के कोई एंट्रिया लेके वह अगर रोके हो गया तो कानून भी एक ही होना चाहिए खुन की सजा अगर मौत है तो वो पूरे देश में एक ही सजा है हर राज्य में अलग-अलग नहीं होती है एक खुन की सजा एक बार फासी देखिक हो जाना चाहिए बार बार फासी नहीं होती है हर राज्ये में खून की सज्य फासी है उसी तरह लोजिस्टिक के दंदे में भी अगर कुछ भी है कोई भी माल लोड होता है कोई भी कमी है तो एक राज्ये करता है तो उसको पूरे बारत में उस चलान को वेध्य जाना चाहिए ना के अवेत्य तो हमारी सरकार से यही गुजारिस है कि कोई भी हो तो अगर एक चलान करता है कोई भी गारी का एक तो सबसे पहले कि चलान किया जाता है गारी का तो गारी मालिक को या वाहन चालक को उसको कुछ ना कुछ समय देना चाहिए ताकि वो उस चलान वेजिए ऌर तो सही करें अगर गलत है तो मुखा दा साबित करने का मौका मिलना बनाया यह गलत तरीके साथ estasas आपका पना पक्षिय रखने का मुकर्रर मिलता है, और कई बार मोगे मिलते हैं, तो हमारी यही बिननती है सरकार से, कि इसमें कुछ सुधार करना चाहिए, और इस इंडस्ट्री की तरफ थोड़ा ध्यान देना चाहिए, आज इस मामारी के समय में इतने हर जगा से कई लोग अपने अपने तरीके से मदद कर रहे हैं सभी इंसान की तो सरकार भी कोशिस तो कर रही है सरकार उपर से तो पूरी कोशिस कर रही है लेकिन नीचे आते आते वो कोशिस आम जंता तक नहीं पहुंच पाती है तो यही बिन ठीक है तो उसकी कहीं नोगे तो मान से कुलताड़ना हो रही होगी उसको सारे इस प्रोसेस से गुजरना पड़ता है एक्चियल में और उपर से आपकी भी नीद्खराब होते होगी आप भी स्ट्राइटी सुकुन से काम नहीं कर पा रहे हो के तो ऐसे दोर में आप कैसे अप को द्राइवर आता है तो उसको तर्णी दिर्वानी हैं तो मैं मेरे खर्चेब जो भी पैसा उसके लिए उसके स्कूल के लिए या सूर्णी के लिए खर्च करना पड़ेगा वो में पैसा मेरे वो जब वो डैवर बन जाए, जब उसका काम चालू हो जाए, तो वो नोमिनल जैसे, मानलो अगर वो दस ज़र पाता है, या बीस ज़र पाता है, तो वो 5-10% करके मेरा पैसा चुका दे, और वो डैवर बनके अपने परिवार को, अपने बड़ों को, छोटों को जो भी है, सुख पेगी, और अगर लोजिस्टिक इंडिस्टिक नहीं रहेगी, तो आप भी सोचिए कि अगर माल एक जगह से दूसरी जगह नहीं जाएगा, और अगर कम द्रैवर होंगे, तो वो पैसा ज्यादा मांगेंगे, तो वो बोजह सब किस पे में गिरेगा, पबलिक पे गिरेगा और जो इसमें सरकार सहीयोग नहीं जेरी, मेरी सरकार से अपील है, उसको इस बारे में कोई भी एक जैसे इंक्वाईर बिठाते हैं, इसके बारे में भी पांच चार लोगों को अच्छे लोगों को जो इस इंडिस्टिक को बचा सकते हैं, उनको नुमिनिट करना चाहिए, और उनसे जो सही आदमी हैं, उनके पास जाके पूछना चाहिए, यूनियनों जो अपनी स्वाथ्य यूनियनें भी बढ़ी हुए है, उनसे बचके और जिसको एक्चिन तकलीफ है, मानलो मैं करीब सो गाड़ी का मालिक हूँ, मेरे को कोई तकलीफ नहीं है, मैं सारा जी है, जैसे अभी सरकार से माँ हुई थी, कि इनका इंट्रेस्ट इनको टोल टेक्स के लिए फ्री किया जाए, इनका टेक्स माँफ कर दिया जाए, तो सरकार को हर आदमी को जैसे चोटों के लिए वह कर रहे हैं, इस इंडर्स्डिज़ में भी बह। चोटे आदमी है, च आप चाहते हैं कि जो प्रशासंग हो जो भी आपका व्यवसाहिए हो उसको प्रशासंग के तरफ से जो एक व्यवस्ता जो है धरश्टाचान मुट्व व्यवस्ता होनी चाहिए आप अपने अपने इस बात को रखने के अब तक या प्रयास किये का रिजाद्य के असके लिए हैं मेरे जारी हैं ते हामने सबसे पहले हमने नाक०्व के घटकरी साहव से दिया हैं ते हमने उसे निवेदर के सरे मर्थ प्रदेश में सरकार आपके चर्थी गड़न सरकार आपके ते बैरियल क्यों लगें पहले को मतलब नहीं होता है लुटा ही हो रही है तो उन्होंने एक्सान लेते हुए बैरियल को खतम किये करने बाद फिर हमने MP में हर चेक पोस्टों को हमने दोड़ा किया जितने चेक पोस्ट MP में 43 हैं हमने दोड़ा किया था हमने वो लग सर एक पैसे क्यों ले थे वह तो उपर से आदे से हमने उपर में सीधर ट्रांसपोर्ट कमिश्णा के पास पहुंच गया उन्होंने बोला उपर से मारे को या दिसम सर्कार को बदनाब क्यों कर रहें यह आदमी सरकार को बदनाब यह प्रशाश्च्नी कदिकारी करके सरकार के नाम पर पैसे ले रहे हैं ऑगाडी वाला कि सत्रह से जी रहा है कि पूरे देश का जीवा ने आपन आज उसके हाथ मैं स्थाय ठबड़ी वहां पर भी जो है ट्रांसपोर्टेशन को जहां पर जो की ट्रांसपोर्टेशन जिवनाय शवस्तु का ट्रांसपोर्ट किया है उसका जो वहतुप्टी है वह अपने एक सराम यह कदम भी था उसमें इसकी वज़े से आपके और हमारे घरों तक जो सब्ज कौन कर रहा है और अज तक पता नीचे और जब कि बताइए मंतराले किसले बना जाते हैं हम प्रदाह मंतरी निटियुक्त कर ने के हमरे मोधी साड़ा मंतरी जी उनके सरकार में सामील है आज अगर बहुत चाहले हम तो सरकार से कोई माग नहीं किये हमने लेटर भी दिख के दिये च्छे महिना के लिए स्टॉल्मेंट रोक दी जाए टेक्स माफ कर दिये जाए आज गाड़ी वाल नहीं दे सकता सरकार एभी ने करे सरकार के वल पूड़े आटियो चेक प पोस्ट के जगे में लूट पोस्ट लिख दिये जाएंगे तो आटो मैं टिक सब जाएगा यह लूट पोस्ट है यहां पर तो गवर्मेंट तरजेसे वह इंटीग्रेटेट की हम बात करें तो जो भी चालन होते हो तो आनलाइन चालन की भी तो प्रोवीजन किया हुआ उस पालन नहीं हो रहा है वहां पर आपने तो ठीक है नहीं दिये तो बीस जार पचीज जार का चलान बनाने की धंकी दी जाती है जै गाड़ी 2-2-3-5 गंदे 6-6 गंदे अभी जाकर बॉटरों में देखिए लाइन लगी है फबली कुल निकलना मुस्किल है और पैसा देखे चले जाओ तो कोई टेंसन नहीं तो वहां पर सरकार के नाम से पैसे अथिकारी बसूड़े हैं अब हम तो मेडिया वालों से निवेदन करता हूं आपके चैनल से निवेदन करता हूं कि आपको जो संपादक जी है आप जैसे वर्ष्ट लोग हैं आप जाके सरकार से पूच चाहता है अपना रोजगार चालू करना चाहता है लेकिन अधिकारियों के वज़ा से आदमी मौत गढ़ें जा रहा है आगे अधिकारी के चलते डर के चलते तो हम सरकार से मा करते हैं कि परिवहान विवाग को भय मुक्त बना दिया जाए किसी को किसी से डरना लगे आपके पास अनलाई सुविदा है सब सुविदा है गाड़ी हाइट है ओवरलोड है पेपन ने आप चांद करिए न जो राज़त के खाते में जाएगा सरकार के खाते में जाएगा और यह जंता को उसका फायदा मिलेगा लेकिन बे अधिकारी मं सब्सक्री जी के नाम पर सरकार के नाम पर और वों कर रहों कि आपको हिंदू सामें से को तर्कुलेटर नहीं होगा जो आकड़ा को बता दे कितना पैसे डेलीकार रहा है दो नंबर का किसके पास जा रहा एग जोई गंभीर बात है अगर ऐसा हो रहा है स्ट शज़ते चलते प्रह railway आपसे पूछना चाहूँगा आप क्या सोचते हैं इस विशेप में आपकी Voper Canada है किसे इसपर इन करने विद्धिया जो मैं जो कहता हूं मैं किसान भइयों केस्टप परने चेहा करना होने के वज़े से उस परमिशन को मैं संब्ध ने पाया जिब कि कोई भी एक श्टेट परमिशन देता है वो फो इंडिया वहले रोट तो जिसको भी अगर मानलो जिसके में भी माल लोड करना है मैं तो यह मानता हूं उसकी ड्यूटी है कि वह माल गाड़ी में सही लोड हुआ कि गालत लोड ही नहीं करा है जिससे यह वीशे आए ही नहीं और अगर उसमें अगर मानलो गलत माल भी भीजना पड़ता है तो उसमें सरकार के नियम है जैसे गुज़ाद गूर्मिट ने अभी कर दिया है कि अगर आपके जो भी माल भरा है आप उसको ओन लाइन जि इसका एक सेंपल भी दिया है जो कि आप उनको दे सकते हैं जब से गुजरात में यह हुआ है वहां पके बॉर्डरों के अरोनों में बॉर्डर भी बंद कवा दे पहले गुजरात का बॉर्डर सबसे ज्यादा होता था और सबसे पहले अच्छे बॉर्डर बनाने वाली किया यह सोचने का विशह है तो उन चीजों को देखते हुए जो इस लाइन में सबसे ज्यादा बुराई है करप्शन की उसको दूर करने के लिए सरकार को सोचना चाहिए और नए ड्रैवर तभी आएंगे जब ड्रैवर को मान सम्मान और उसको अच्छा पैसा मिलेगा जि जी मेरा तो सरकार से हाज जोड़के यही निवेदन है कि अगर सोचना है तो अच्छे से देखिए कि जिस हिसाब से यह जो ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री के साथ ना इंसाफी हो रही है वो ना हो क्योंकि सरकार ने हर चीज में हर इंसान से यानि हर क्या बोलते हैं हर तरी के से हर लोगों की मदद की है ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री को हमेशा अलगी तरह कैसे माना है कि जैसे तो वह भारत का किसा है ही नहीं उसको कभी भी कोई सौलियत नहीं दी है तो हमारी तो सरकार से यही गुजारिस है कि जो मैंने आपसे पहले भी बताया कि अगर एक का है कि अगर कोई अधिकारी ने रिश्वत के तोर पे पैसा मांगा गाड़ी वाले से और बोलेगा यह तुमारी गाड़ी नुक्सान होगा आम जंता को यह परेशानी होगी अगर ड्राइवर ने उसको 500 अजार दे दिया तो वह के हो गई गाड़ी तो वह रस्ते में कोई आगरवाल जी ने आपको बताया है कि प्रस्ताचार एकदम बन तो तुरंद नहीं होगा लेकिन एक कोशिस कर रहे हैं कि जिससे की यह प्रस्ताचार थोड़ा कम हो और ड्राइवर इंडश्ट्री भी शुद्रे और जो ड्राइवर उसके साथ बत्तमी जी से पुलिस और लोग जो बात कर रहे हैं वो थोड़ा कम हो बंध हो ताकि वो भी अपने आपको एक इंसान माने और अपने आने वाली पीडी को भी वो ड्राइवर बनाने की इच्छूक हो जो के अभी फिलाल वो इच्छूक नहीं है बिल्कुल सही बात करें सर आपने हम चलते- निटी है आपके और हमारे घर तर्व जोबी चीजे वहुष्टी उसके लिए इस ट्रांस्पोर्ट व्योजगार की सुविधाय यह व्योजगार के थूप राप्त हो सकती है इसका भी पूरे देश ने खायल करना चाहिए सरकार ने खायल करना चाहिए प्रशय सबने करना करना चाहिए और इस ट्रांस्पोर्ट एफसाय को आगे आने के लिए कुछ ना कुछ प्रोविजन जरूर करने चाहिए मैं तमाम मेहमानों को फिर से एक बात धन्यवाद करता हूं और आपकी बात लखने के शुक्त अन्यवाद